नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और यहाँ पे अगर हम शानदार तरीके से देखते हैं तो आपकी हथेली का जो आकार यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है वो निश्चित तौर पे जो है आयताकार ज़्यादा दिखाई दे रहा है। एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका रहने वाला है, एक एनालिटिकल स्वभाव आपका रहने वाला है और कहीं ना कहीं जिज्ञासा से, जो जिज्ञासा होती है उससे ओतप्रोत व्यक्तित्व आपका यहाँ पे जन्म लेता हुआ दिखाई दे रहा है। करियर का अगर हम मामला देखते हैं, नौकरी वगैरह का अगर हम मामला देखते हैं तो आपको उस काम में ज़्यादा सफलता मिलेगी जिसमें मस्तिष्क का ज़्यादा प्रयोग होता हो या जिसमें कहीं ना कहीं बोलने से ज़्यादा काम चलता हो, ऐसे करियर में आपको ज़्यादा सफलता मिलेगी। जिसमें शरीर शारीरिक मेहनत की ज़रूरत ज़्यादा होती हो, ऐसे करियर में आपको सफलता नहीं मिल पाएगी। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात देखते हैं, केवल क्या हथेली का आकार करियर को बताता है? नहीं, आपकी जो बुद्धि की परिचायक होती है, जो विवेक की परिचायक होती है, जो आपका संतुलन की परिचायक होती है, वो होती है बुद्धि की रेखा, मस्तिष्क की रेखा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो आपकी जो मस्तिष्क की रेखा है एकदम सुंदर है, स्पष्ट है, अच्छी खासी दिखाई दे रही है। ये आपके बौद्धिक स्तर को बता रहा है कि कहीं ना कहीं आपका जो बौद्धिक स्तर है बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा यहाँ पे बौद्धिक स्तर है आपका। आप एक विवेकवान व्यक्तित्व वाले व्यक्ति हैं, अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं और मस्तिष्क से कार्य करने वाले होंगे। कहीं ना कहीं जो है आपको राजयोग की प्राप्ति होगी। जब हथेली का आकार भी इसी ओर इशारा कर रहा है, मस्तिष्क की लकीर भी इसी ओर इशारा कर रही है, तो निश्चित ही आपको एकाग्रचित्त होकर अपने काम में लग जाना चाहिए और बेफिक्र होके उस काम के प्रति जो है एकाग्रचित्तता लानी चाहिए। दूसरी बात देखिएगा, अभी की पोजीशन क्या है मैं भी फिर से बताऊंगा, लेकिन पहले हम इस हथेली की रंगत को देख लेते हैं। आपकी हथेली की रंगत आप खुद देख लीजिएगा, एक सुंदर दिखाई दे रही है, खूबसूरत दिखाई दे रही है, एक इसमें कांति युक्त दिखाई दे रही है। ये आपकी भाग्य को बता रहा है कि कहीं ना कहीं एक भाग्यशील व्यक्तित्व आपका रहने वाला है, भाग्य का आपको बहुत अच्छा साथ मिलेगा और निश्चित रूप से आप अपने जीवन का हर पल का आनंद लेंगे।
अपने जीवन का हर पल का जो है कहीं ना कहीं जो है आनंद उठाएँगे। इस प्रकार की चीज़ें आपकी जो हथेली है वो यहाँ पे बता रही है। दूसरी बात अगर हम देखें, कब आपको सफलता मिलने की ज़्यादा चांस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और राजयोग किस प्रकार से बन रहा है। देखिएगा, आपका ये जो सूर्य का पर्वत है, इस सूर्य के पर्वत पे आप अगर ध्यान से देखें तो एक रेखा इधर से बनती हुई दिखाई दे रही है और एक रेखा इधर से बनती हुई, एक तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन वर्षों के अंदर अंदर एक मछली का चिन्ह उदयमान स्थिति में है, बुद्ध की तरफ देखता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे लोगों का जो भाग्योदय होता है साढ़े तैतीसवें वर्ष में हो जाता है। निश्चित रूप से साढ़े तैतीसवें वर्ष के आसपास आपको एक राजयोग की प्राप्ति हो जाएगी। कहीं ना कहीं अगर आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, एकाग्रचित्त होकर जो है अपना ध्यान केंद्रित करते हैं तो आपको सरकारी नौकरी की प्राप्ति हो जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब इसमें ये देखना है कि किन क्षेत्रों में आपको जो है ज़्यादा सफलता मिलेगी, किन क्षेत्रों में ज़्यादा जो है योग दिखाई दे रहे हैं। देखिएगा यहाँ पे आपका शुक्र भी बहुत अच्छा है और आपका कहीं ना कहीं देवगुरु बृहस्पति भी पुष्ट और सुंदर अवस्था में है। तो देवगुरु से संबंधित चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे वो इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे वो चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे वो मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, ठीक है ना, प्रबंधन जिसे कहते हैं, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, ऐसे क्षेत्रों में अगर आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, एकाग्रचित्त होकर जो है अपना तन मन लगाते हैं तो निश्चित तौर पे आपको बहुत बड़ी कामयाबी मिलेगी, बहुत उत्तम स्थिति की कामयाबी यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, देखिएगा ये जो पर्वत है कहीं ना कहीं आपको शनि की तरफ भागता हुआ दिखाई दे रहा है। जब हमारा बृहस्पति का पर्वत शनि की तरफ भाग रहा हो, या तो परिवार को लेके कुछ चिंताएँ बढ़ाता है कि कहीं ना कहीं परिवार को लेके चिंताएँ रहती हैं, या तो अगर व्यक्ति की शादी नहीं हुई हो, दाम्पत्य जीवन के बंधन में नहीं बंधा हो, तो विवाह के लेट होने की संभावना को बताता है। ज़्यादातर मामले में 90% मामलों में ऐसे व्यक्तियों की जो शादी है, पुरुषों की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, तो वो 30 से लेके 35वें वर्ष के बीच में इन लोगों का विवाह हो जाता है और कहीं ना कहीं ये लोग परिणय के बंधन में बंध जाते हैं। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका जो मरकरी का माउंट है, इस पे जो उंगली है जिसे हम कनिष्ठिका कहते हैं, जिसको हम लिटिल फिंगर कहते हैं, ये पूरी तरह से झुकी हुई है, यहाँ पे कर्व लेती हुई दिखाई दे रही है और आपकी रिंग फिंगर की तरफ। निश्चित रूप से धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहने वाली है जीवन में, इसका फायदा भी होगा, लेकिन धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी। दूसरी सबसे अच्छी बात है, ये इसके पहले पौरवे तक पहुंचती हुई दिखाई दे रही, बल्कि थोड़ी सी लंबी है। ये अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाती है। आप लोग प्रैक्टिकल रूप में देखेंगे तो ऐसी उंगली वाले व्यक्ति कहीं ना कहीं आपको व्यापारी वर्ग के लोग दिखेंगे। अगर ये लोग नौकरी कर रहे हो, चाहे वो सरकारी नौकरी हो या चाहे वो प्राइवेट नौकरी हो, कहीं ना कहीं अधिकारी लेवल के व्यक्ति होते हैं। कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। क्योंकि एक तो ऐसे लोगों के अंदर अपने को व्यक्त करने की समझ रहती है, अपने को प्रमोट करने की कला रहती है, कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे लोगों के अंदर बहुत अच्छी रहती है। और दूसरा, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, अपने बलबूते पे कुछ करने वाले होते हैं और यही गुण आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। दूसरी हम बात करें यहाँ पे, ये उंगली आप देखेंगे कि ऊपर से कहीं ना कहीं पॉइंटेड होती हुई दिखाई दे रही है, ये गोल नहीं है, ये कहीं ना कहीं पॉइंटेड होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। धीरे धीरे थोड़ा मौका परस्त भी आप रहेंगे, किस समय पर कैसे बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, इस चीज के लिए बहुत समझदार रहेंगे, इसका आपको फायदा भी होगा। अब दूसरी बात यहाँ पे देखेंगे, जो आपकी सूर्य की उंगली है, ये सूर्य का पर्वत है, इस पे जो उंगली है ये भी पूरी तरह से झुकती हुई दिखाई दे रही है, कर्व लेती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे मिडिल फिंगर की तरफ यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा जीवन में बहुत ज़्यादा रहेगी। चाहे आप कहीं तक भी पहुंच जाए, बहुत ऊपरी शिखर को भी हासिल कर लें तो भी इच्छा बराबर बनी रहेगी। और यहाँ पे देखेंगे जो आपकी बृहस्पति की उंगली है उससे बड़ी दिखाई दे रही है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं हमारा हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र कहता है कि ऐसा जातक या जातिका यशस्वी होते हैं, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने वाले होते हैं, यश पाने वाले होते हैं, फेम पाने वाले होते हैं और सफलता की प्राप्ति करते हैं। निश्चित तौर पे आप करेंगे, रिस्क लेने की क्षमता रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की भी क्षमता रहेगी।
अब आपकी हथेली में एक राजयोग बन रहा है और ये राजयोग मैंने पहले भी अन्य हाथों की विवेचना जब की है तो उसमें बताया है कि किसी शास्त्र में नहीं लिखा है, न पौराणिक शास्त्र में और न ही जो है क्लासिकल बुक में। लेकिन आप लोगों की प्रत्यक्ष रूप में जो मैंने हथेलियों का विश्लेषण किया है उसमें जो पाया है, आप लोगों का जो फीडबैक आया है उसके बाद वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आया है। आपकी हथेली में भी वही राजयोग बन रहा है। हमने क्या पाया है, जब ये उंगली सीधी खड़ी हो या इस प्रकार से हो और इस उंगली के पहले पौरवे तक पहुँच रही हो जैसे आपकी है, ये उंगली हल्की भी लंबी हो, बृहस्पति की उंगली के से बड़ी हो, मिडिल फिंगर से छोटी हो और बृहस्पति का पर्वत इस प्रकार से सुंदर और पुष्ट हो, तो ऐसा व्यक्ति 99.9% मामले में सरकारी नौकरी की प्राप्ति करता है या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करता है। एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी की प्राप्ति नहीं कर पाया तो ऐसा व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है, व्यापार में उत्कृष्टता पाता है और कहीं ना कहीं व्यापार के कारण जाना जाता है, उसकी यूनिक पहचान बनती है। आपको अपने मन को दो मन नहीं करना है। आपकी हथेली में प्राइवेट नौकरी नहीं है, आपकी हथेली में राजयोग है और कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी के चांस ज़्यादा हैं या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने के चांस ज़्यादा यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, संभावनाएँ बहुत अधिक हैं। और जो सबसे बड़ी संभावना बन रही है, कहीं ना कहीं अभी से लेके साढ़े तैंतीसवें वर्ष तक ज़बरदस्त संभावना बनती हुई दिखाई दे रही है। तो आपको एकाग्रचित्त होकर जो है काम करना है, अपने काम में लग जाना है और चीज़ों को प्राप्त करना है। अब दूसरी बात देखेंगे, हथेली में कुछ मुख्य चीज़ें देखते हैं, फिर जो है आगे बढ़ते हैं। सूर्य की उंगली हमने देख ली, मिडिल फिंगर सीधी खड़ी है और थोड़ा सा देखेंगे हल्की झुकी हुई है सूर्य की तरफ। देखिएगा जब ये हल्की सूर्य की तरफ झुकती है, बिल्कुल हल्की जैसे आपकी है, तो आपके वर्तमान समय की कुछ चीज़ों को उजागर करती है। ये बता रही है कि जिस प्रकार की मेहनत वास्तव में चाहिए, जिस प्रकार की एकाग्रता चाहिए, जिस प्रकार का फोकस चाहिए, उस प्रकार का आप एकाग्रता नहीं दे पा रहे हैं, मेहनत नहीं दे पा रहे हैं, उस प्रकार की एकाग्रचित्त होकर काम करने की जो कला आपके अंदर है वो आप समय नहीं दे पा रहे हैं। आपको क्या करना है? ध्यान केंद्रित करना है।
आपने बस ये मान के चलना है कि मेरी नौकरी ही लगेगी, मैं इस पे ध्यान केंद्रित करूँ। एक बात अच्छी है मिडिल फिंगर में, कहीं ना कहीं जो है ये एक सामान्य स्थिति में है ना, बहुत ज़्यादा बड़ी है न छोटी है, कहीं ना कहीं जिस प्रकार से होना चाहिए इस बीच की उंगली ने उसी प्रकार से है और सुंदर स्थिति में भी है, कहीं कोई गलत चिन्ह नहीं बन रहे। तो बता रहा है ये कि आपकी मानसिक क्षमता जो है बहुत उत्तम है, आपकी जो आध्यात्मिक क्षमता है वो भी बहुत अच्छी है और आप एक भाग्यवान पुरुष भी हैं। स्वाभिमानी रहेंगे, विवेकी रहेंगे, कहीं ना कहीं औरों की मदद करने वाले रहेंगे, एक नॉलेजेबल व्यक्तित्व तो आपका उजागर होगा और भाग्यवान भी होंगे, भगवान की का भी आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। ये यहाँ पे इस स्पष्ट रूप से चीज बता रही है। लेकिन इन दोनों के बीच में गैप दिखाई दे रहा है। जब भी शनि वक्री अवस्था में हो, जैसे वर्तमान समय में है, यहाँ पे वक्री अवस्था में शनि है और इसके क्या परिणाम है मैं बताता हूँ। दूसरी बात, जब भी शनि ढैया में होंगे, साढ़े साती में होंगे, इसका प्रभाव आपके जीवन काल में लंबा और गहरा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके कर्म किस प्रकार से हैं, क्योंकि ये कर्मों को देखने वाला ग्रह होता है। दूसरी बात अगर यहाँ पे करें, ये उंगली पूरी तरह से गुरु की उंगली झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। ये बात तो बहुत अच्छी है कि आपके अंदर धार्मिक भावनाएँ बड़ी मात्रा में रहने वाली हैं। ईश्वर में जबरदस्त विश्वास विश्वास रहेगा और किसी भी प्रकार की परिस्थितियाँ आएँगी तो विश्वास नहीं डगमगाएगा। ये चीज अच्छी दिखाई दे रही है। अंगूठा भी आपका बहुत सुंदर है, एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है आपका और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इन दोनों के बीच में अगर ध्यान से देखें, एक यव का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं भावुक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, एक दयावान व्यक्तित्व आपका बना रहेगा। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, उलझन वाली बातों में चलने वाला व्यक्तित्व नहीं रहेगा और इस चीज का आपको कहीं ना कहीं फायदा मिलेगा। अब सबसे, अब हमने अच्छी अच्छी चीजें बता दी, कहीं ना कहीं कुछ चीजें बहुत ज्यादा गड़बड़ हैं, इनको सुधारने की जरूरत है। सबसे पहले अगर हम देखते हैं मिडिल फिंगर के नीचे जो शनि है, यहाँ पे अगर ध्यान से देखें एक रेखा यूँ आ रही है और एक रेखा इस प्रकार से इसको काट रही है, कहीं ना कहीं बकरी साइन ये बना रही है। ध्यान से देखेंगे अगर आप देखेंगे इस प्रकार से, ये देखिएगा, एक रेखा ये आ रही है, एक रेखा इधर आ रही है, एक रेखा ये जा रही है। ये वक्री अवस्था का शनि बन रखा है। और देखिए ज्योतिष है जो, ज्योतिष में जो नौकरी है ना, वो पूरी तरह इसी शनि के अधीन होती है। व्यक्ति को नौकरी कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, किन दशाओं में मिलेगी, किन स्थितियों में मिलेगी, कैसी परिस्थितियों में मिलेगी, इसके पीछे जो मुख्य ग्रह है ना, यही है शनि महाराज जी। आपका जो कारोबार है, इंडिपेंडेंट प्रोफेशन है, उसके लिए बृहस्पति जिम्मेदार होता है, लेकिन नौकरी वाले मामले के लिए शनि जिम्मेदार होता है। जब कुंडली में हो, हथेली में हो या जन्म पत्रिका में हो, शनि बहुत बेहतर ना हो ना, जिस प्रकार से आपका है, तो ऐसी दशा में नौकरी पाने में, नौकरी करने में और नौकरी बदलने में समस्याओं की संभावना बहुत ज़्यादा बन जाती है। और ऐसी दशा में व्यक्ति को नौकरी पाने में और नौकरी करने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं। ऐसा शनि अगर बिगड़ा हुआ हो, इस प्रकार के रुष्ट हो, गड़बड़ हो, बकरी हो, तो निश्चित रूप से आप नौकरी नहीं प्राप्त कर पाएंगे। अगर ऐसी दशा में आप नौकरी पा भी जाएं तो नौकरी आप कर नहीं पाएंगे और बार-बार नौकरी में बदलाव होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। क्या करना चाहिए? ये स्पष्ट बता रहा है कि जब तक शनि वक्री अवस्था का नेगेटिव प्रभाव देगा, कितने भी अच्छे राजयोग बने हैं, सम्राट योग बना है, सारी क्वालिटी आपके पास है, सारी मेहनत आपके पास है, लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल सकती है। क्या करना चाहिए? एक वैज्ञानिक उपाय होता है शनि का। इसमें क्रियाएं काम नहीं करती है, चाहे वो सूर्य क्रिया हो, चाहे दिव्य योग ध्यान क्रिया हो, ये क्रियाएं काम नहीं करती हैं। नौकरी के लिए आपको शनि का ही उपाय करना है और इसकी जो विधि होती है, ज्योतिष में जो विधि दी गई है, उसी विधि के अनुसार करना है। निश्चित ही ये अपना नेगेटिव प्रभाव छोड़ देगा और नौकरी का जो मार्ग है वो प्रशस्त हो जाएगा निश्चित तौर पे। अब दूसरी एक कमी और है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपका ये सूर्य का उंगली है, ये सूर्य का पर्वत है। यहाँ पे अभी मछली बनी नहीं है, बनने वाली है, वो तो अलग बात रही, लेकिन यहाँ पे गड्ढा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि आपका सूर्य प्रॉपर तरीके से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है आपके जीवन में, जिसके कारण आप जो भी प्रयास कर रहे हैं वो प्रयास सफल नहीं हो पा रहे हैं।
आपके अंदर जो क्वालिटी है, आपके अंदर जो योग्यता है, वो निखर कर नहीं आ रही है, उभर करके नहीं आ रही है चीज़ें उस प्रकार से। आप नौकरी की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय मिलना चाहिए, पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए, आपको नहीं मिल पा रहा है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। आप बहुत थक चुके हैं, लेकिन रास्ता अभी तक आपको दिखा नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की जो खुशहाली होती है वास्तविक रूप की वो है, उत्साह है जीवन का, ऊर्जा है, ये चीज़ें आपसे कहीं ना कहीं अनबैलेंस दिखाई दे रही हैं, आपकी ज़्यादा संपर्क में नहीं है। इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है, क्या करना चाहिए? अब यहाँ पे क्रिया आती है, जो वैज्ञानिक क्रिया है, दिव्य यो, योग ध्यान क्रिया और दिव्य सूर्य क्रिया। आपको यहाँ पे दिव्य सूर्य क्रिया करनी है। जब आप निरंतर रूप में अनुशासनात्मक ढंग से एकाग्रचित्त होकर दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं, <coughs> सॉरी, तो धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाएँगे। और फिर क्या होगा, जहाँ आपकी शारीरिक स्वास्थ्य बहुत सुंदर हो जाएगा, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन की ऊर्जा हो, उत्साह हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। तो ये था कुछ चीज़ें जो ठीक नहीं हैं। एक चीज़ और है, आप देखेंगे ध्यान से तो आपकी पूरी हथेली में रेखाओं का जाल बनता हुआ दिखाई दे रहे हैं, एक दूसरे को रेखाएँ काट रही है। इसका मतलब है कि आपके मन के अंदर उलझन बनी हुई है, दुविधा बनी हुई है, कन्फ्यूजन की स्थिति बनी हुई है और आप सही से निर्णय भी नहीं ले पा रहे हैं। कहीं ना कहीं डिप्रेशन की स्थिति भी है और हथेली में लाख रुपए आ जाएँ, करोड़ों आ जाएँ, अरबों आ जाए, कहीं ना कहीं हथेली में पैसा नहीं टिक पा रहा है। आप धन का संचय, धन का प्रबंधन सही ढंग से नहीं कर पा रहे हैं। आर्थिक सेहत आपकी लगातार बिगड़ती चली जा रही है। दूसरी बात, इसका असर आपके स्वास्थ्य पे भी पड़ रहा है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं इसका असर आपका स्वास्थ्य पे पड़ रहा है। आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पे भी इसका ज़बरदस्त प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
क्या करना चाहिए? एक प्राकृतिक क्रिया और एक दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको निरंतर करना चाहिए। कहीं ना कहीं जहाँ आपकी चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी, वहीं जीवन में इसका चमत्कारिक प्रभाव भी पड़ेगा। अब चलते हैं दूसरी चीज़ों के ऊपर। हृदय की रेखा सीधा सीधा कहीं ना कहीं जो है आचार्य बृहस्पति जी से युक्त करने की सोच रही है। निश्चित रूप से जब जो चीज़ें मैंने इनएक्टिव बताई हैं वो एक्टिव अगर आप कर लेते हैं तो इसके कारण चाहे जीवन में आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे। मस्तिष्क रेखा हमने देख ली है। जीवन की रेखा आपकी बहुत सुंदर पीछे की तरफ जा रही है। एक बार जब उन्नति करने बैठ जाएंगे तो वो उन्नति निरंतर रहेगी, पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे और आर्थिक स्थिति आपकी बहुत ज़्यादा मजबूत रहेगी। और देखिएगा परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी, परिवार का भी सहयोग और सपोर्ट मिलेगा। यहाँ से देखें एक रेखा इस तरह से जा रही है और फिर एक रेखा इस तरह से जा रही है। व्यापार के गुण भी बहुत सुंदर रहने वाले हैं, बहुत अच्छे रहने वाले हैं। करियर और धन की रेखा इस तरह से जाती हुई और ऊपर की ओर जा रही है। ये रेखा स्पष्ट बता रही है, देखिएगा ये रेखा स्पष्ट चीजें बता रही है कि जो वास्तविक उन्नति है आपकी साढ़े तैंतीसवें वर्ष में राजयोग का फल मिलेगा। पैंतीसवें वर्ष के बाद से आर्थिक स्थिति बहुत सबल हो जाएगी जो पचपनवें वर्ष तक चलेगी। शादी होने के बाद से इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होने बैठ जाएगा। जीवन काल का पैंतीसवां वर्ष, साढ़े तैंतीसवां वर्ष, इकतालीसवां वर्ष और पैंतालीसवां वर्ष जीवन के लिए कुछ खास सौगातें लेके आएगा। इसका आपको स्वागत के लिए तैयार रहना पड़ेगा। यहाँ पे अगर देखें यात्राओं का भी कहीं ना कहीं आपको मौका मिलेगा और किसी भी प्रकार की परिस्थिति हो लेकिन धैर्यवान व्यक्तित्व भी आपका बना रहेगा। यहाँ पे एक कोठरी भी बनती हुई दिखाई दे रही है। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं पैंतीसवें वर्ष के बाद ये एक्टिव अवस्था में आएगी और धन के मामले में आपको सफलता दिलाएगी। यहाँ पे रेखाएं हैं लेकिन स्पष्ट केवल एक ही रेखा है। निश्चित रूप से जो है थोड़ा जीवन का जो प्रारंभिक दौर है उसमें संघर्ष ज़्यादा दिखाई दे रहा है, लेकिन साढ़े तैंतीसवें वर्ष से संघर्ष में विराम लगता हुआ दिखाई दे रहा है। तब तक कोई ना कोई चिंता थोड़ी बनी रहेगी। शुक्र का पर्वत आपका बहुत सुंदर है। निश्चित रूप से अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी।
और दूसरी बात है, आने वाले समय में हर प्रकार की जो सुख है, चाहे परिवार का सुख हो, चाहे स्वास्थ्य का सुख हो, चाहे पेरेंट्स का सुख हो, चाहे नौकरी का सुख हो, आपको देगा ही देगा। चमक जहाँ बनी रहेगी, ग्लैमर जहाँ बना रहेगा, वहीं चकाचौंध रहेंगे। दोनों मंगल आपके बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। यहाँ पे अगर बृहस्पति देखें तो बृहस्पति में नीचे की तरफ रेखाएं हैं, ये बहुत अच्छे हैं, अध्यात्म की तरफ भी रुचि रहेगी। और जहाँ सांसारिक सुख मिलेगा वहीं पारिवारिक सुख भी मिलेगा। इन दोनों की भी बात तो हमने बता दिया। बुध आपका बहुत अच्छा है, धीरे धीरे उभार की ओर आ रहा है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, व्यापार की समझ बनी रहेगी। चंद्रमा आपका जो है अभी थोड़ा सा गड़बड़ है हल्के रूप में, तो ये वर्तमान स्थिति को कुछ समय तक के लिए कह रहा है कि कभी-कभी मन गड़बड़ रहेगा, मानसिक परेशानी से ग्रसित रखेगा ये। कभी-कभी भावुकता ज़्यादा आ सकती है या इमोशनली परेशान हो सकते हैं। हो सकता है मन अच्छा नहीं रहे, मन व्याकुल रह सकता है, भटक सकता है। थोड़ा योगा और प्राणायाम जरूर करें और थोड़ा सा जो है नींद आने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इसका विशेष ध्यान रखें। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।